पिछली वीडियो में हमने बात की कि तौमेवसंध्या आज हम बात करेंगे सावित्री जब देव कहते हैं कि तौमेवसंध्या सावित्री तौम देवी जननी परा इसका अर्थ क्या है सावित्री कौन है अब इस शब्द को समझने के लिए हमें सूर्य की शक्ति को जानना हमें दिती और अधिती को जानना होगा और उसी शब्द को जानने के लिए हमें अधिती से आधित्य इसको जानना होगा अधित्य से सावित्री सूर्य की शक्ती सूर्य का तेज तुम ही संध्या हो वो अमरित बेला वो ठंडा हलका हलका प्यारा सा सूरज जो तुम देखते जो उगता है और लाल लाल लगता है और मन को भाता है लुभावना लगता है तुम ही हो जब मैं उठता हूँ मैं सामने देखता हूँ उसे देखता हूँ तो मेरा मन कितना शांत होता है मेरे मन में शांती भरने वाली भगवती तुम ही हो और अमरित रूप बरसाने वाली तेज तेजी तो अगनी और सन जब उगता है तो शान्त होता है परन्तु दुपहर का दुपहर 11 बजे 10 बजे के बाद में शान्त तक जो सन की एनुरजी होती है तो वो जो क्या है वोही तो आपको भगाती है आप रात में भागते हैं रात में रात शायन के लिए बनी है रातरी शायन के लिए बनी है दिन काम के लिए बना है और जहां पे जब गर्मिया होती है तो आप कितना energetic हो जाते हैं जब सूर्य जिन जगाहों पे सूर्य कम है वहां पे लोगों की immunity भी कम है क्यों क्योंकि energy of sun does not come there properly है न तो इसी लिए इसी प्रकार से सावित्री कौन है ये हम अगली पोस्ट में भी discuss करेंगे सावित्री है सूर्य की शक्ती और सूर्य कौन है आदित्य आदित्य कहां से आए अदिती से अदिती के अदिती से आदित्य अदिती से देव हुए सब देवों के जो राजा माने गए हैं वो सूर्य नारायन माने गए हैं सूर्य को नारायन कहते हैं तो जब हम कुन्जिका की बात करते हैं हरीम कारी प्रतिपालिका हरीम का सीधा सूर्य स्वर से संबंद है हरीम का प्रचंड शक्ति जो आपको चलाएमान रखती है जो आपके अंदर शक्ति भरती है जो आपकी डाइजेशन जहां से देवों का द्वार खुलता है सावित्री के बारे में हम और बात करेंगे सावित्री देवों का द्वार और जहां से जो अगनी वेदों में लिखा है जो अगनी है वो उसी प्रकार से जो हविश्य हैं वह निरंतर जब हम यग्य करते हैं तो पहुंचाते हैं और अगनी ही जो हैं वह पुरोहित हैं सबसे बड़े और उसी प्रकार से वह अगनी की शक्ति हैं स्वाहा और स्वधा और वही सूर्य की शक्ति हैं सावित्री सवितर सवितर देवता हुए है तो इसके बारे में भी हम बात करेंगे वेदों के देवता है और ये जानना बहुत ज़रूरी है कि हम केवल पठन कर रहे हैं या जान रहे हैं या पढ़ रहे हैं या समझ रहे हैं उसे अगर नहीं समझ रहे हैं तो मैं अपनी बाडी को कैसे समझूगा, मैं बाहर देवताओं को ढूणने जाता हूँ, मेरे अंदर भी देवता है, मैं बाहर सूर्य को ढूणने जाता हूँ, मेरे अंदर भी सूर्य है, जैसे ही यथा पिंडे तथा ब्रम्हांडे, जैसे ही बाहर सूर्य उदे होता है, मेर हें सावित्री जो सूर्य की शक्ती है और सूर्य- तेज का प्रतीक शूर्य रीम शूर्य शक्ती सूर्य प्रचंड शक्ति और सूर्य झी कारण है जो फर्ट यह आपका greenhouse effect होता है उसके plants में greenhouse effect होता हैना य crash सूर्य ना हो तो नहीं हो पाता क्यों नहीं हो पाता सानलाइट से ही हम एब्जॉब करते हैं प्लैंट्स सानलाइट से एब्जॉब करते हैं हमने बच्पन में सबने पड़ा है यही है शक्ति सूर्य की वो जो अर्थ तक जो भरन करती है वो है सावित्री और इसके बारे में ह और बात करेंगे आगे